दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा सिविल सर्विस के अधिकारी, एचसीएस अधिकारी जो Hansi के एसडीएम थे, जिनको कल ही सस्पेंड किया हरियाणा सरकार ने, अब उनके खिलाफ हरियाणा पुलिस ने हिसार के पुलिस अधीक्षक की अनुशंसा पर, उनके आदेश पर अप्राकृतिक कृत्य करने का मामला दर्ज कर लिया है। मामले में एससी एसटी एक्ट की धारा भी जोड़ी गई है और तमाम संबंधित धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज करके जो पीड़ित है, शिकायत करता है, उसके बयान भी कलमबद्ध कर लिए हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको सारा माजरा बताएं, क्योंकि वाकया आपको पता होना जरूरी है। कल की घटना थी, कल यानी कि बृहस्पतिवार को एकाएक सोशल मीडिया पर कुछ क्लिप वायरल हुई थी, वीडियो क्लिप। उस क्लिप के अंदर था कि एक न्यूड व्यक्ति था जो बताया गया एसडीएम, और उसके साथ में एक व्यक्ति और था। आरोप लगा कि जो दूसरा व्यक्ति था उसके लिए शिकायत की थी, क्लिप भी उसने खुद ही वायरल की थी जो पीड़ित था, और बाद में उसने सामने आकर के, ऑन कैमरा आकर के विभिन्न पोर्टल के साथ में और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर उसने बात की। पीड़ित ने बताया कि उसके साथ में जो फोटो वायरल में दिख रहा है वो एसडीएम है। मामला चौंकाने वाला था, घटना बड़ा सन्न करने वाली थी कि आखिर ऐसा व्यक्तित्व जो एसडीएम के जैसे पद पर विराजमान हो, नियुक्त हो, ऐसा व्यक्ति जो हरियाणा सिविल सर्विस का अधिकारी हो, ऐसा व्यक्ति जिस पर न्याय देने की जिम्मेदारी हो, आखिर ऐसा कैसे कर सकता है। बात यहीं से शुरू हुई जब उस युवक ने, पीड़ित ने सामने आकर के बताया। पीड़ित ने तमाम चिट्ठियां लिखी, पत्र लिखे, हरियाणा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को लिखा, हरियाणा के मुख्यमंत्री को भी लिखा इंगित करके, इसके साथ साथ लोकल जिला प्रशासन डीसी एसपी को लिखा, इसके साथ लिखा मानवाधिकार आयोग को और अनुसूचित जाति जनजाति कमीशन को भी लिखा। शिकायतकर्ता ने यह बताया था कि वो अनुसूचित जाति का दलित समाज से संबंधित है। शिकायतकर्ता ने यह कहा था कि वो मसाज का काम किया करता था। किसी व्यक्ति ने उसको मिलवाया एचसीएस अधिकारी साहब से, बंसल साहब से, लगभग ढाई साल पहले की बात थी। जिस समय उनको मिलवाया गया वो डीआरडीए और जिला परिषद के सीईओ हुआ करते थे फतेहाबाद में। मुलाकात उनसे हुई। उस मुलाकात के बाद में अधिकारी महोदय ने युवक को अपने घर बुलाना शुरू किया मसाज का काम दे करके। दो सौ रुपये उसकी मजदूरी फिक्स की गई थी। हमने कल आपको सुनवाया था वो पूरा पत्र, पूरा मजमून आप इस वीडियो में जाकर देख सकते हैं। शिकायतकर्ता का कहना था कि उसको एसडीएम साहब अपने घर बुलाते थे। मसाज के नाम पर उसने कहा कि लगभग एक सवा साल पहले, डेढ़ साल पहले एसडीएम साहब ने पीड़ित से, युवक से कहा कि प्राइवेट पार्ट पर मसाज करने के लिए। शिकायतकर्ता का कहना है कि बड़ी मुश्किल से जब वो माना तो रिवाल्वर दिखा करके, जब उसने मना किया, इनकार किया, तो रिवाल्वर की नोक पर रिवाल्वर दिखाकर धमकी दी, जान से मारने की धमकी दी। शिकायतकर्ता का यह भी कहना था कि उनको एसडीएम साहब ने सरकारी जो नौकरी होती है डीसी रेट की, उस पर और बाद में हरियाणा कौशल विकास निगम जिससे के तहत की सरकार नौकरियां दिया करती है टेम्परेरी बेस पर, उस नौकरी में कार्यरत था स्वीपर के एक पद पर। एसडीएम साहब ने ही उनको लगवाया था। शिकायतकर्ता का कहना था कि एसडीएम ने अपने रौब का, रुतबे का, अपने पद का, अपनी गरिमा का उसको धमकाते हुए और उसका कोई ध्यान ना रखते हुए जिस प्रकार का कृत्य किया, जिस प्रकार का अप्राकृतिक अमानवीय कृत्य जिसे कहा जा सकता है। शिकायतकर्ता ने कहा कि रिवाल्वर दिखा करके आरोपी जो एचसीएस अधिकारी हैं, आरोपी एसडीएम, उसने ओरल सेक्स के लिए मजबूर किया। बहुत बड़ी विडंबना है दोस्तों। सबसे पहले तो बात ये आ जाती है कि क्या आज भी दलित समाज के लिए इस प्रकार की सोच रखते हैं कुछ ऊंचे पदों पर बैठे हुए लोग भी? क्या उस समय उनका जमीर उनको गवाही नहीं दिया करता कि आखिर वो कर क्या रहे हैं? जब वो पत्र उसने वायरल किया, जब वो फोटोज वायरल हुए, तो शिकायतकर्ता का यह भी कहना कि चिट्ठी तो वो पहले लिख चुका था। शिकायतकर्ता का यह भी कहना है कि जब वो सामने आया तो उसको फिर कुछ और अधिकारियों ने धमकी भी दी। ऐसे लोग जिन्होंने उसको धमकी दी, जिसने जो न्याय की राह में बाधा बने असल में। अगर शिकायतकर्ता पीड़ित अपनी शिकायत, अपनी पीड़ा, अपने साथ जो उसके साथ शोषण हुआ, अगर उसको सामने ला करके बताना चाहता था और जो लोग उसको धमका रहे थे या डरा रहे थे या उसको वास्ता दे रहे थे कि नौकरी से हटा दिया जाएगा, वो लोग न्याय की राह में बाधा थे। कार्रवाई तो ऐसे लोगों पर भी होनी चाहिए। कल Desh Rojana ने इस पूरे मामले को पूरे जोर शोर के साथ में और पूरी गंभीरता के साथ में उठाया था। आपने हमारे उस वीडियो पे कई कमेंट्स भी किए जिसके अंदर की अधिकारियों पर जो इस प्रकार की सोच रखने वाले लोग हैं उनके बारे में आपने जिस प्रकार की लानत को लानत भी दी। खैर, सबसे प्रमुख बात यह है कि जैसे ही वो घटना सामने आई, जैसे ही वो मामला सामने आया, तो उस पर संज्ञान लेते हुए हरियाणा सरकार ने तुरंत और कठोर एक्शन लिया।
आरोपी जो अधिकारी है उसको तुरंत प्रभाव से सस्पेंड किया गया और सस्पेंड करके उसको चंडीगढ़ हेडक्वार्टर, पंचकुला हेडक्वार्टर पर नियुक्त किया गया। इसके साथ ही जब दूसरा उसके अंदर एक्शन हुआ तो आरोपी अधिकारी पर आज FIR दर्ज कर ली गई। 377 जिस समय मामला हुआ था, आज तो भारतीय न्याय दंड संहिता है, उस समय आईपीसी एक्ट में काम हुआ करता था। तो आईपीसी की 377 यानी कि जो अप्राकृतिक यौन कृत्य है, अप्राकृतिक दुष्कर्म के मामले में जो FIR हुआ करती है, उस मामले में FIR दर्ज हुई और अब पुलिस ने उस पीड़ित के बयान भी दर्ज कर लिए हैं। संभावना है कि जल्दी पुलिस इस पर अगला एक्शन भी लेगी। अभी पुलिस इस बात को भी देखना चाह रही है, वहां के पुलिस अधीक्षक जो शशांक साहब हैं, उनका जो एक पक्ष चल रहा था किसी पोर्टल पर मैं देख रहा था, पुलिस का यह भी कहना है कि इसके अंदर हर पहलू से जांच की जाएगी कि इसके अंदर किसी प्रकार की कोई कॉन्सिक्वेंसी तो नहीं है, कोई षड्यंत्र तो नहीं है। लेकिन जैसा सामने आ रहा था, जिस प्रकार, हालांकि ये सब कुछ पुलिसिंग का हिस्सा है, पुलिसिंग के अंदर तफ्तीश, तस्दीक और उसके बाद में FIR पर कार्रवाई, ये सब पुलिसिंग का एक न्याय प्रक्रिया का हिस्सा है। लेकिन जो पीड़ित कल जिस प्रकार से ऑन कैमरा आकर के अपनी बात कह रहा था, जिस प्रकार से उसने अपनी पीड़ा बयान की थी, तो उससे तो स्पष्ट सामने साबित होता है कि जो आरोपी अधिकारी हैं, जाने वो कौन से नशे में थे, जाने वो कौन सी निद्रा में थे, या जाने उनके ऊपर कौन सी ऐसी खुमारी थी जिसके चलते हुए वो इस प्रकार का अप्राकृतिक कृत्य कर रहे थे। अब सबसे प्रमुख बात यह है कि हालांकि इस प्रकार की घटनाएं, जिस प्रकार की घटनाएं होती हैं, ये कहीं ना कहीं सरकारी जो विभागीय जो कार्रवाई कह सकते हैं उसको, या फिर सरकार की जो पॉलिसीज होती हैं उस पर भी कहीं कई बार सवालिया निशान लगा देती हैं। लेकिन जिस प्रकार से सरकार ने इस पर त्वरित एक्शन लिया, हरियाणा सरकार ने जिस प्रकार हरियाणा के मुख्य सचिव विवेक जोशी का जो पत्र जारी हुआ, इस वीडियो के सामने आने के लगभग कोई आ, कुछ एक घंटे के बाद ही आरोपी जो अधिकारी है कुलभूषण बंसल को सस्पेंड किया गया। उसके बाद अगले दिन FIR दर्ज हुई, पीड़ित के बयान दर्ज हुए और पुलिस जिस प्रकार एक्शन में है, लगता है इसमें बहुत जल्दी न्याय होगा। वैसे आपको क्या लगता है कि इस प्रकार की जो कृत्य करने वाले लोग होते हैं, क्या वो मानसिक रोगी भी होते हैं? आपको क्या लगता है कि इस प्रकार से जो अपने पद का, अपनी गरिमा का, अपनी मर्यादा का उल्लंघन करते हैं, जिसका ध्यान नहीं रखते, क्या उसके पीछे उनके कोई संस्कार जिम्मेदार होते हैं और या फिर उनकी सोच ऐसा पद लेने के बाद खराब हो जाती है? सबसे प्रमुख बात यह है कि इतनी बेहतरीन पढ़ाई लिखाई के बाद में उच्च पदों पर पहुंचने वाले लोग आखिर इस प्रकार का व्यवहार कैसे कर सकते हैं? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।